So hello everyone, Monday को यानी कल कुछ शेयर्स में हलचल देखने को मिल सकती है। ये अप ट्रेंड मूवमेंट दिखा सकते हैं क्योंकि इनको NAVRATNA स्टेटस मिल गया है। ये पीएसयू स्टॉक्स हैं। इस वीडियो में डिस्कस करूंगी इनके support level and resistance level के बारे में। सो यहाँ पर थ्री स्टॉक्स के बारे में बताऊंगी मैं आगे इस वीडियो में। पहले बात करते हैं हम, पहला स्टॉक है ये RAILTEL कॉरपोरेशन लिमिटेड का, RailTel corporation of India limited का। सो इस इसमें आप देखेंगे वन डे में तो कुछ खास तेज़ी देखने को नहीं मिली है। हम डायरेक्टली यहाँ पर देखते हैं क्या इसका support level and resistance level बन रहा है। ये मैं आपको शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से बता रही हूँ। सो यहाँ पर 490 के रुपीज़ 490 रुपीज़ के अराउंड इसकी क्लोजिंग हुई है फ्राइडे को। आगे बात करूँ मैं इसके स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के बारे में, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के बारे में। सो सपोर्ट इसका 462 रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रहा है एंड रेजिस्टेंस इसकी 519 रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रही है। अगर ये यहाँ पर इसके अबाव सस्टेन करता है, अगर यहाँ पर ये एक कैंडल बना देता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है 519 के अबाव, तब ये आपको 540 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है in short term perspective. So इस शेयर में यहाँ पर हलचल देखने को मिल सकती है, ये अप ट्रेंड मूवमेंट या गैप अप ओपनिंग होते हुए दिख सकती है क्योंकि इनको NAVRATNA स्टेटस मिल चुका है। ये सब पीएसयू स्टॉक्स हैं। सेकंड स्टॉक ये है NHPC का। ओके, आप देखेंगे इसकी जो क्लोजिंग हुई है 96 रुपीज़ के अराउंड इसकी क्लोजिंग हुई है फ्राइडे को। सो, इसमें मैं बात करूं इसके स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में, इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है ये नाइन्टी नाइन्टी टू रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रहा है एंड इसकी जो रेजिस्टेंस है ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड है। अगर ये इसके अबाव सस्टेन करता है, हंड्रेड रुपीज़ में क्लोजिंग दे देता है, तब हम बोल सकते हैं ये एक अच्छी रेजिस्टेंस, दूसरी रेजिस्टेंस या दूसरा टारगेट आपको दिखा सकता है 102 एंड इसके अबाव भी सस्टेन करता है तब ये आपको 108 रुपीज़ तक का टारगेट दिखा सकता है in short term perspective. So आप लोग इनमें से कोई भी स्टॉक अपने ओन रिस्क में फ्रेश एंट्री लेने का सोच सकते हैं, अपने ओन रिस्क में लीजिएगा। शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से ये बता रही हूँ मैं। एंड लास्ट स्टॉक है यहाँ पर sjvn का। इन तीनों स्टॉक में मंडे को मतलब कल कुछ मूवमेंट देखने को मिल सकता है। यहाँ पर 133 रुपीज़ के अराउंड इसकी क्लोजिंग हुई है एंड शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से 131 रुपीज़ के अराउंड इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है।
स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का मतलब क्या है कि मतलब यहाँ पर क्लोजिंग हो रही है तब बोलेंगे हम, अगर ये क्लोजिंग 131 के नीचे दे रहा है तो तब बोलेंगे स्टॉप लॉस हिट हो चुका है, बट वो जा रहा है फिर अप आ रहा है एकदम से, तो ये नहीं बोलेंगे कि स्टॉप लॉस हिट हो चुका है, सपोर्ट लेवल टूट चुका है। जब तक क्लोजिंग नहीं हुई है 131 के डाउन तो हम नहीं बोलेंगे सपोर्ट लेवल हमारा हिट हुआ। ओके, सो 131 इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है एंड रेजिस्टेंस इसके यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में देखते हैं हम शॉर्ट टर्म परस्पेक्टिव से। सो रेजिस्टेंस इसकी 100 यहाँ पर देखते हैं 138 रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रही है। ओके, सो यहाँ पर अभी तो ये 133 पर इसकी क्लोजिंग हुई है कल फ्राइडे को। ओके, कल तो नहीं, फ्राइडे को इसकी one thirty, one thirty three में क्लोजिंग हुई है। 138 के अबाव ये सस्टेन करता है तब अच्छा खासा टारगेट ये दिखा सकता है। शॉर्ट टर्म परस्पेक्टिव से 144, 148 एंड मैक्सिमम ये आपको 153 तक भी जाता हुआ दिख सकता है, 153, 52 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। सो, अपने रिस्क में आप लोग इनमें से कोई भी स्टॉक बाय करने का सोच सकते हैं। Thanks for watching.